हेलो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं उन updates के बारे में जो 1 जनवरी 2018 के बाद बदल जाएगी। ये सारी updates जिसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं वो bank से रिलेटेड है। तो जैसा कि आपको पता है कि State Bank of India की अपनी खुद की 5 एसोसिएट bank है। अब फाइनली जो 5 एसोसिएट bank है वो कंप्लीटली मर्ज होने वाली है State Bank of India में। जो ये डिसीजन था कि वो उसको मर्ज करना है bank में, वो 1 अप्रैल 2017 को लिया गया था, जो अब फाइनली 1 तारीख के बाद कंप्लीटली मर्ज हो जाएगी। तो ये 5 bank जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं जो State Bank of India के अंदर कंप्लीटली मर्ज हो जाएगी, जो उसके एसोसिएट bank है, उसको एक बार हम देख लेते हैं कि वो कौन कौन सी bank है। तो वो है State Bank of Mysore, State Bank of Patiala, State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Travancore और भारतीय महिला bank. तो ये सारी 5 bank कंप्लीटली मर्ज हो जाएगी SBI में। और अगर आपका अकाउंट इन 5 bank में से किसी भी एक bank में है तो आपके पास उसकी चेकबुक जरूर होगी, जो कि अब कंप्लीटली इनवैलिड हो जाएगी, यानी कि अब आप उन चेक्स का यूज़ नहीं कर सकते हैं। अगर किसी ने आपको उस bank का चेक दे रखा है, State Bank of Mysore, State Bank of Patiala या ट्रावनकोर या भारतीय महिला bank, अगर आपके पास किसी का चेक रखा हुआ है अब वो इनवैलिड हो जाएगा। तो आप देख लें, उस बार उससे बात कर लें कि वो जो चेक है आपको नया दे दें। तो अब आपको यहाँ पर करना क्या होगा, 1 तारीख के बाद आप bank जाकर न्यू चेकबुक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको ये एप्लीकेशन ऐप के थ्रू भी कर सकते हैं या फिर आप नेट बैंकिंग का अगर यूज़ कर रहे हैं तो आप नेट बैंकिंग के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। और आगे की अपडेट में हम लोग बात करें तो State Bank of India के IFSC code के अंदर भी काफ़ी चेंजेस होंगे। जो ये 5 bank जिसकी ब्रांचेस भी होगी तो वो तो मर्ज हो रही कंप्लीटली, तो उसके अंदर तो IFSC code change होंगे ही होंगे, क्योंकि वो लगभग 1300 ब्रांचेस ऐसी है जिसके अंदर IFSC code change होने वाले हैं। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। जिन लोगों ने कहीं पर अपना पुराना अकाउंट दे रखा है पुराने IFSC code के साथ या कोई स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन दे रखा है तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको पुराने IFSC code से भी पेमेंट रिसीव हो जाएगी, क्योंकि न्यू कोड्स को मैप कर दिया जाएगा पुराने वाले IFSC code को इंटरनली। और साथ ही साथ यहाँ पर जो State Bank of India है वो कई अपनी बड़ी ब्रांच के नाम भी चेंज कर रहा है, उनके IFSC code भी चेंज कर रहा है, जो लगभग मेजर सिटीज़ के अंदर है। उसका एक फिगर निकल के आ रहा है, लगभग वो 1300 ऐसी ब्रांच होगी जहां पर IFSC code change हो सकता है। बात करते हैं IFSC code की, तो हमको इसकी रिक्वायरमेंट कब पड़ती है? जब हम कोई फंड ट्रांसफर करते हैं NEFT के थ्रू या RTGS के थ्रू या IMPS करते हैं, तो जब भी हम लोग फंड ट्रांसफर करते हैं उसके दौरान हमको इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो जो बदलाव हुए हैं उनको एक बार हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहला जो बदलाव हुआ था वो है कि चेकबुक जो है आपकी, अगर आपके पास एसोसिएट bank की जो चेकबुक्स है वो इनवैलिड हो जाएगी तो आपको नई चेकबुक इशू करवाना पड़ेगी, bank जाना पड़ेगा या आप ऐप के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। क्वेश्चन दिमाग में ये आ रहा है कि जो internet banking है उसका क्या होगा, तो आपको नेट बैंकिंग में यहाँ पर कोई भी पासवर्ड या आपकी लॉगिन आईडी में कोई चेंजेस नहीं होंगे। जो आपका पहले लॉगिन आईडी या पासवर्ड था वो यहाँ पर आपका काम करेगा। नेट बैंकिंग में कुछ फीचर्स आपको जो State Bank of India के हैं वो एडिशनली आपको ऐड हो जाएंगे, बाकी आपका सब कुछ फीचर सब कुछ सेम रहेगा। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर चेंज करवाने की जरूरत नहीं रहेगी। कोई स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन अगर आपने दे रखा है तो उसको भी आपको चेंजेस करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये तो रही बात State Bank of India की। अगला अपडेट हम लोग देख लेते हैं।
दूसरा अपडेट निकल के आ रहा है यहाँ पर पीएनबी की तरफ से। 1 जनवरी 2018 के बाद पीएनबी ने अपने फिक्स डिपॉजिट रेट को इंक्रीज कर दिया है 1.25% से, जो पहले 5% था अब वो 5.5 हो गया है। अगर आपका अकाउंट पीएनबी में है और आपको फिक्स डिपॉजिट करनी थी तो 0.5% का आपको इंटरेस्ट और ज़्यादा मिल जाएगा। ये सारे जो चेंजेस किए गए हैं वो डोमेस्टिक डिपॉजिट्स पे किए गए अप टू 10 करोड़ तक। बाकी की जानकारी आपको bank जाकर मिल जाएगी। तो दोस्तों, तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए गुड बाय।